Hello everyone, welcome back to our channel. आप सभी लोग कैसे हो? होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ aalugobhi kofta. ये बन कर के बहुत ही टेस्टी तैयार हुआ था, इसीलिए मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर करना तो बनता है। तो आप भी अपने अपने घरों में बनाइए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। घर के कुछ चीज़ों से आप इसे ईज़िली बना सकते हैं और वो भी बहुत ही टेस्टी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने चार potato लिए हैं, इसको मैं दो पीसेस में कट कर लूँगी। आप इसे भी वॉश कर लीजिएगा, फिर उसके बाद कट कीजिएगा। अब मैं इसे कुकर में डाल दूँगी। इसके बाद इसमें थोड़ा सा वाटर डाला है, लिड लगा देंगे इसको। इसके बाद मैं इसको लो फ्लेम पे वेसल के लिए रख दूँगी। थ्री वेसल्स के बाद इसे हम उतार लेंगे। उसके बाद मैंने थोड़े से वेजीज लिए हैं, ये देखिए, हरी मिर्च, टमाटर, प्याज, उसके बाद धनिया डाला है, जीरा डाला है, सॉल्ट डाला है। इसके बाद इसे हम फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। अब मैंने एक कटोरी में चॉप्ड गोभी रखे हैं, इसे मैं अच्छे से चॉप्ड कर लूँगी छोटे-छोटे ग्राइंडर में डाल करके, ब्लेंडर में। इसके बाद ये देखिए बन करके कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अब जो हमारे potato थे वो भी मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। जो हमने पेस्ट बना के रखा है वो भी मैं इसी में डाल दूँगी। ये देखिए, इसके बाद इसे अच्छे से हाथों से हम मिला लेंगे। ये देखिए, जिस तरीके से मैं मिला, हम मिला रहे हैं उसी तरीके से आपको भी मिला लेना है। इसके बाद इसमें करीब वन टेबलस्पून besan मिक्स करना है और वन टेबलस्पून करीब rice flour डालना है। आगे ना इसको अच्छे से हम मिला लेंगे और अब हम कोफ्ते का शेप बनाना शुरू करेंगे। आपको जिस तरीके से कोफ्ते का शेप रखना है आप उस तरीके से इसे बना सकते हैं। ये देखिए बन करके रेडी हो चुका है। अब मैंने फ्लेम ऑन किया है, एक कढ़ाई रखा है, उसमें हमें oil डालना है जिससे कि हम कोफ्ते फ्राई कर सकें। अब ये देखिए, आप कोई सा भी इसमें oil यूज़ कर सकते हैं जो आप अपने डेली यूज़ में खाने में इस्तेमाल करते हैं। अभी देखिए मैं कोफ्ते डालना शुरू कर रहे हैं। हम इसको अच्छे से हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। और लो, लो फ्लेम में नहीं तो मीडियम, लो में नहीं रखना है हमें फ्लेम, हमें मीडियम फ्लेम में इसको फ्राई करना है जिससे कि अंदर तक अच्छे से पक सके। ये देखिए हमारा जो कोफ्ते हैं वो रेडी हो चुके हैं। अब मैं इसको निकाल लूँगी। इसके बाद अब मैंने इसमें एक कटोरी लिया है धनिया, लाल मिर्च, हल्दी और थोड़ा सा पानी डाल करके इसका हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए जैसे कि मैं मिक्स कर रही हूँ।
इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा इसमें हम besan डालेंगे हाफ स्पून। अगेन इसे हम मिक्स कर लेंगे। जो भी आप घर में मसाले खाते हैं वो मसाले आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा जीरा डाला है और रेड चिली डाला है, ड्राई रेड चिली, थोड़ा सा तेज पत्ता। उसके बाद अगेन इसे हम जो मिक्स हमने रखा था उसे हम डाल देंगे इसमें और कुछ थोड़ा सा वाटर भी ऐड करेंगे। जितनी भी आपको ग्रेवी की कंसिस्टे कंसिस्टेंसी रखनी है आप उस उस हिसाब से ग्रेवी पानी ऐड कर सकते हैं। अब इसे हम कुक करेंगे अच्छे से मीडियम फ्लेम में। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक ऐड किया है ऊपर से हाफ स्पून, क्योंकि हमने कोफ्ते में डाले हुए थे नमक। अब मैंने जो थोड़े दो कोफ्ते हैं उसको मैश करके उसमें डाल दिया है ग्रेवी में, जिससे कि जो ग्रेवी है हमारा उसका टेस्ट को कुछ अच्छा आए। ग्रेवी में जब ये डाल देते हैं मैश करके तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आने लगता है। उसके बाद मैं दो मिनट के लिए इसे कवर करके छोड़ दूँगी लो फ्लेम में। ये देखिए मैंने कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं डाला है ग्रेवी को बनाने के लिए कोई भी, और इसको बनाने में भी बहुत ही आसानी से हमें इस, हमें इस, हमने इसे बना लिया है। kasthuri methi डाला है मैंने। ये देखिए जो हमारा ग्रेवी है वो करीब रेडी हो चुका है। मैं जितने भी बॉल्स हैं कोफ्ते वो सब डाल दूँगी इसमें और फ्लेम जो है मैं ऑफ़ कर दूँगी। तो ग्रेवी में हमें कोई भी झंझट नहीं है, थोड़े से मसाले लेने हैं जो भी आप घर में खाते हैं, लाल मिर्च पाउडर, धनिया, हल्दी, गरम मसाला। उसके बाद पानी डाल के उसे मिक्स बना करके इसमें डाल देना है, थोड़ा सा besan डाल के। अब मैं इसमें क्रीम डाल रही हूँ, इसको भी अगेन मिक्स कर लेंगे। तो ग्रेवी बहुत ही आसान है, जो भी मेहनत है थोड़ी सी वो कोफ्ते बनाने में ही है। तो आप भी अपने अपने घरों में बनाइए, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा, बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। बनने के बाद ये बहुत ही टेस्टी बनता है, खाने में ये बहुत ही टेस्टी होता है। जैसे कि देखने में लग रहा है ना, उसी तरीके से खाने में भी लगता है। So thank you for watching.